भोले बाबा के भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और सेयर भी करें वाट्स अप और फेस्बुक पे जोतिस में सिर्फ पंचांग में ही नहीं बलकि पक्षियों से जुड़े सकुन के माध्यम से सुब और असुब समय को जानने की परंपरा रही है सकुन सास्त्र की मदद से आप कववे के बैठने, कववे के मंडराने, कववे के देखने या फिर कववे के बोलने की मदद से पहचान सकते हैं कि आने वाले समय में आपके साथ क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है तो आईए आज के इस वीडियो में हम लोग जानते हैं कि कववा वो दस जो है संकेत क्या क्या संकेत देता है तो अतिथी के आगमन का भी संकेत देता है कववा आपको अतिथी के आगमन का भी संकेत देता है लेकिन किस कंडिशन में किस तरह क्या संकेत देता है अतिथी के यदि आप रोज़ी रोजगार के लिए घर से निकले हो और रास्ते में कोई कववा गंदगी में बैठकर गंदगी को खा रहा है तो इसे सुबसंकेत मानिये और इस सुबसंकेत में निश्यती रोजगार की प्राप्ति की सफलता आपको मिलने वाली है संतान प्राप्ति का भी शकुन आपको देखने को मिलता है कवव आपको पहले ही बता देता है यदि किसी विवाह के अवसर पर बाटी जाने वाली मिठाई में से कुछ दाने कवव आपनी चोच में लेकर उड़ जाए तो समझ जाना चाहिए कि नव दंपती को विवाह के बाद सिख्र ही सवास्ते सुन्दर संतान की प्राप्ति होने वाली है लक्षमी की वी किरपा जो होती है वो भी कवव आपको पहले ही संकेत देता है किस तरह से दिता है लक्षमी की आगमन का संकेत तो चलिए आपको बताते हैं यदि आपके घर में किसी पानी में भरे बरतन में कववा उच्छल कूद करता हुआ दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि आपके घर में माताल अच्छिमी की किरपा होने वाली है और आपको आने वाले समय में धन धान की कमी नहीं होगी पैसे की कमी मानेता है कि जिस घर में प्रती दिन कववे आकर दाना पानी खाते पिते हो और प्रसंद होकर जाते हो तो उस घर के लोगों कभी भी पैसे की कमी नहीं होती और उस घर के लोग हमेशा सुखी भी रहते हैं सुन्दर पत्नी की प्राप्ती का भी संकेत कववा आपको दे देता है यदि किसी उड़ते हुए कववे के मुँ में पीले अथवा सफेद रंग की मिठाई किसी के उपर आगर गि तो सभशे जाना चाहिए कि उसे सिग रही सुंदर अस्तिरी की प्राप्ती होने वाली सिग रही सभल भी आपके सभी काम सभल होने वाले इसका भी संकेत आपको कववा दे देता है तो समझ जाना चाहिए कि आपका काम बहुत जल सफल होने वाला है लेकिन यदि वह उससे विपरित दिशा में जाता हुआ दिखाये तो समझ जाना चाहिए कि कोई ना कोई मुसीबत भी आने वाली है तो ऐसे कववा आपको संकेत देता है तो सनी देव का प्रतीक है कववा औ और कहुआ आपको बहुत सारे संकेत देता है।